हाय फ्रेंड्स, अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
RBI monetary committee के मेंबर ने उठाए 8.2% की विकास दर पर सवाल। Modi सरकार ने जीडीपी फॉर्मूला में की गड़बड़ी। Modi सरकार ने हाल ही में जो 8.2% जीडीपी का दावा किया वो जनता से लेकर अर्थशास्त्रियों तक के गले नहीं उतर रहा। ये कहा जा रहा है कि जब निवेश से लेकर रोजगार तक के क्षेत्रों से बुरी खबर है, रुपया गिर रहा है और तेल के दाम थम नहीं रहे, तब इतनी विकास दर आना कैसे संभव है। अब इसी तरह के सवाल reserve bank of India RBI की मॉनिटरी कमेटी के सदस्य ने उठाए। उन्हें लगता है कि जब दुनिया अमेरिका चीन ट्रेड वॉर, इमर्जिंग देश करेंसी संकट से परेशान हो, तब मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की इतनी ज्यादा ग्रोथ गले नहीं उतरती। जून की तिमाही में जीडीपी 8.2% रही, जिस पर मौद्रिक नीति समिति के सदस्य रविंद्र ढोलकिया ने सवाल उठाते हुए लेख लिखा। बता दें कि Dholakia Indian Institute of Management में फैकल्टी भी हैं। वहीं Nagaraj Indira Gandhi Institute of Development Research Mumbai में प्रोफेसर हैं और पांड्या डायरेक्टरेट of इकोनॉमिक्स में स्टैटिस्टिक पढ़ाते हैं। ढोलकिया ने आगर नागराज और मनीष पांड्या के साथ मिलकर EPW पत्रिका में लेख लिख कहा कि नए फॉर्मूले से पुरानी सीरीज के मुकाबले जीडीपी में ग्रोथ में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का वेटेज बढ़ गया, मतलब जीडीपी निकालने का तरीका पहले से बदल दिया गया, इसलिए जीडीपी के आंकड़े बढ़कर सामने आए। लेख के मुताबिक इस बार उत्पादन की क्षमता देखने के लिए इंडस्ट्री के सालाना सर्वे की जगह कॉरपोरेट फाइनेंशियल डेटा ने ली और इस वजह से पहले के मुकाबले जीडीपी ज्यादा दिखाई दिया। लेख में पूछा गया कि जीडीपी को 8.2% करके वक्त विनिर्माण उत्पादन और जरूरत से ज्यादा नहीं आंक लिया गया। लेख में सवाल किया गया क्या नई सीरीज में विनिर्माण मूल्य के बारे में पूरी जानकारी दी गई या फिर इसका जरूरत से ज्यादा अंदाजा लगा लिया गया। लेख में लिखा, उत्पादन क्षेत्र की ज्यादा बढ़ोतरी से नए अनुमानों की सत्यता शंका पैदा करती है। ये आंकड़े मैक्रो इकोनॉमिक्स से भी मेल नहीं खाते। जब एक अर्थशास्त्री को हटाकर फर्जी डिग्री वाले को देश सौंपेंगे तो रुपए तो गिरेगा और देश का मान भी अलका। डॉलर और रुपए में मुकाबला चल रहा है और डॉलर रोज नीचे लुढ़क रहा है। शुक्रवार के दिन 12 बजे तक डॉलर के 71.87 रुपए पहुंच चुके। कोडिया कमेटी के प्रमुख अजय कोडिया ने माना कि अगर यही हाल रहा तो रुपया 75 का स्तर भी छू सकता है। उन्होंने रुपए की स्थिति चिंताजनक बताते हुए कहा कि अगर सितंबर तिमाही की बात करें तो रुपया 73.67 से 74 की रेंज में कारोबार करता नजर आएगा। वहीं इस मामले पर आम आदमी पार्टी विधायक Alka lamba ने सोशल मीडिया पर Modi सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि जब एक अर्थशास्त्री को हटाकर फर्जी डिग्री वाले को देश सौंपेंगे तो परिणाम कुछ ऐसे ही आएंगे। गौरतलब है कि RBI की इस गिरावट को थामने के लिए डॉलर की बिक्री शुरू कर सकता है। मीडिया में आई रिपोर्ट्स के मुताबिक RBI अभी तक करीब 22 मिलियन डॉलर का फॉरेक्स रिजर्व का इस्तेमाल कर चुका है। अब अगर विशेषज्ञों की माने तो सरकार अपने विदेशी मुद्रा भंडार में जमा डॉलर की निकासी कर सकती है और रुपए की ढहती स्थिति को थोड़ा सहारा दे सकती है।
Modi सरकार की बेतहाशा लूट की वजह से बढ़ी महंगाई। 2013 के बाद पेट्रोल पर 105% और डीजल पर 331% बढ़ा टैक्स। पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ते ही जा रहे हैं और जनता की जेब में आग लगाते जा रहे हैं। सरकार इस महंगाई की आग का कारण अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल के दामों का बढ़ना बताती है, लेकिन क्या सही में पहले के मुकाबले दाम बढ़े या ये अपनी नाकामी छुपाने का महज एक बहाना है? सच्चाई यह है कि अगर 2013 यानी कि पिछली सरकार के कार्यकाल से तुलना की जाए तो कच्चे तेल के दाम अंतर्राष्ट्रीय बाजार में घटे हैं, जिसमें बढ़ोतरी हुई वो है केंद्र सरकार का जनता का जेब काटने का इरादा और टैक्स नाम के हथियार की धार। मोदी सरकार ने यूपीए सरकार के मुकाबले पेट्रोल पर लगाए जाने वाले टैक्स में 105% की बढ़ोतरी की। वहीं डीजल की बात करें तो प्रधानमंत्री मोदी ने पहली बार ये काम करने की परंपरा को निभाते हुए डीजल पर टैक्स लगाने वाला 331 कर दिया, जो देश के इतिहास में पहली बार हो रहा है। पेट्रोल की कीमत का ये हाल कि अब महाराष्ट्र में दाम 87.39 रुपए के स्तर पर पहुंच गए। सितंबर 2013 में अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चा तेल 109.47 प्रति लीटर के दाम पर बिका। वहीं सितंबर 2018 में कच्चे तेल की कीमत 76.18 प्रति डॉलर थी। इस बढ़ोतरी का मुख्य कारण केंद्र सरकार द्वारा लगाई जाने वाली एक्साइज ड्यूटी यानी कि टैक्स है। 2013 में सरकार एक लीटर पेट्रोल पर 9 रुपये 48 पैसे का टैक्स लगाती थी, लेकिन मोदी सरकार ने इसे 105% कर दिया, 19.48 रुपये कर दिया। पेट्रोल के मुकाबले डीजल को देखें तो यहाँ इस सरकार का कहर सबसे ज्यादा बरसा। 2013 में डीजल दिल्ली में डीजल के दाम 52.54 रुपये थे, जबकि आज ये 71.15 रुपये हो गए। कारण यह है कि 2013 में केंद्र सरकार एक लीटर डीजल पर टैक्स लगाती थी 3 रुपये। अमेरिका जैसी सड़कों का दावा करने वाले शिवराज के मंत्री की गाड़ी गड्ढे में फंसी, वीडियो शेयर कर आप नेता ने कसा तंज। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री Shivraj singh chauhan भले ही अपनी सरकार का बखान करते हुए सूबे की सड़कों की जमकर तारीफ करते हुए इसकी तुलना अमेरिका की सड़कों से करते हों, लेकिन इन तारीफों में कितनी सच्चाई है इसकी एक बानगी उस वक्त देखने को मिली जब उनकी ही सरकार के एक मंत्री की गाड़ी सड़क के गड्ढे में फंस गई और उसे निकालने के लिए कड़ी मशक्कत करनी पड़ी। इस पूरे मामले का एक वीडियो भी सामने आया जिसमें आम आदमी पार्टी की मध्य प्रदेश इकाई के अध्यक्ष आलोक अग्रवाल ने अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल से शेयर किया। आलोक अग्रवाल ने बताया कि गड्ढे में फंसी गाड़ी शिवराज सरकार के कदावर मंत्री नरोत्तम मिश्रा की है। वीडियो में देखा जा सकता है कि रोड की हालत बेहद खराब है, रोड पूरी तरह से कच्ची है और उस पर बुरी तरह से कीचड़ जमा हुआ है। कीचड़ की वजह से रोड पर मौजूद गड्ढे नहीं दिखाई देते और गाड़ी गड्ढे में जाकर फंस जाती है। वीडियो में दिख रहा है कि गाड़ी को निकालने के लिए कड़ी मशक्कत करनी पड़ रही है। सुरक्षा कर्मियों के साथ ही स्थानीय लोगों की मदद से गाड़ी को बाहर निकाला गया। इसी वीडियो पर तंज कसते हुए आलोक अग्रवाल ने ट्वीट कर लिखा, मध्य प्रदेश के अमेरिकी सड़कों पर भाजपा मंत्री श्री नरोत्तम मिश्रा की गाड़ी तेजी से दौड़ते हुए, जरा सोचिए शिवराम न होता तो क्या होता। बता दें कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री Shivraj singh chauhan कई बार सार्वजनिक मंचों पर कह चुके हैं कि उनके राज्य की सड़क अमेरिका की सड़कों से बेहतर है, लेकिन उनके इस दावों की पोल तो वे अक्सर विपक्ष ही खोल देते हैं। इससे पहले कांग्रेस के वरिष्ठ नेता ज्योतिरादित्य सिंधिया ने सूबे की सड़कों के पोल खोलने वाला एक वीडियो ट्विटर के जरिए शेयर किया था। वीडियो में दिख रहा था कि बीजेपी का एक प्रचार वाहन, जिस पर पीएम मोदी और शिवराज सिंह के पोस्टर लगे हैं, बारिश के चलते सड़क पर बने एक गड्ढे में फंस गई। इसके बाद लोगों ने गाड़ी को धक्का मारकर गड्ढे से बाहर निकालने की मशक्कत की। पिछले 4 साल से अटकी है अडानी समूह के 29,000 करोड़ रुपए के घोटाले की जांच। क्या अपने उद्योगपति दोस्त को बचा रहे हैं मोदी कांग्रेस? घोटाले में जिस कंपनी का नाम है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पसंदीदा पूंजीपति अडानी की है। पूंजीपतियों के साथ संबंध होने पर अब मोदी सरकार घिरती जा रही है। जिस तरह के मामले पिछले कुछ समय से सामने आ रहे हैं वो सरकार की नीयत पर सवाल उठाते हैं। कई मामलों में प्रधानमंत्री मोदी के करीबी माने जाने वाले गौतम अडानी का नाम सामने आ चुका है। अब कांग्रेस ने भी केंद्र सरकार पर इस तरह का आरोप लगाया। कांग्रेस ने आरोप लगाया कि मोदी सरकार के दौर में हुए कोयला आयात घोटाले की जांच 4 साल से अटकी पड़ी है, क्योंकि इसमें प्रधानमंत्री के पसंदीदा पूंजीपतियों की कंपनियां शामिल हैं। कांग्रेस ने इस मामले में पूछा कि क्या वित्त मंत्री इस पर ब्लॉग लिखेंगे। केंद्र सरकार 29,000 करोड़ रुपए के कोयला आयात घोटाले की जांच के लिए जरूरी कागजात स्टेट बैंक of इंडिया से नहीं ले पा रही, क्योंकि इस घोटाले में जिस कंपनी का नाम है वो प्रधानमंत्री मोदी के पसंदीदा पूंजीपति अडानी की है। सोमवार को कांग्रेस ने यह आरोप लगाते हुए इस मामले की जांच तेजी से करने की मांग उठाई। कांग्रेस ने आरोप लगाया कि हजारों करोड़ के कोयला आयात घोटाले में केंद्र सरकार की तरफ से जानबूझकर देरी की जा रही है, क्योंकि इसमें प्रधानमंत्री मोदी के पसंदीदा पूंजीपति की कंपनी का नाम शामिल है। कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि अक्टूबर 2014 में वित्त मंत्रालय के अधीन आने वाली डीआरआई ने घोषणा की थी कि कोयले के निर्यात में घोटाला हुआ है और उसकी जांच होगी। घोटाला इस बात का कि कंपनियों ने दूसरे देशों से मंगाए गए कोयले की कीमत बढ़ा चढ़ाकर बताई। जयराम रमेश ने बताया कि जांच के ऐलान के करीब 6 महीने बाद 31 मार्च 2016 को डीआरआई ने बयान दिया कि इस मामले में 40 कंपनियों के शामिल होने की बात है और कुल घोटाला 29,000 करोड़ का है। कांग्रेस नेता ने कहा कि इन सभी 40 कंपनियों में से ज्यादातर इंडोनेशिया से कोयले की खरीद करती थी और उन्हें भारत की कई कंपनियों को आपूर्ति करती थी। इनमें सरकारी बिजली कंपनियां भी शामिल हैं। कांग्रेस का आरोप है कि इन दो बयानों के बावजूद डीआरआई की जांच किसी नतीजे पर नहीं पहुंची। कांग्रेस नेता ने बताया कि इस बीच अडानी की कंपनी ने सिंगापुर हाई कोर्ट में एक याचिका दायर की और मांग की कि कोयला आयात से संबंधित जो भी कागज या दस्तावेज हैं उन्हें भारत सरकार या जांच एजेंसी को न दिए जाने का आदेश दिया जाए। जयराम रमेश ने कहा कि इस बीच 20 मई 2016 को वित्त सचिव हसमुख अधिया ने स्टेट बैंक की तत्कालीन चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर अरुंधति भट्टाचार्य को पत्र लिखकर अडानी की कंपनी के कोयला आयात से संबंधित कागजात डीआरआई को उपलब्ध कराने को कहा, लेकिन 4 दिन बाद ही एसबीआई चीफ अरुंधति भट्टाचार्य ने जवाब दिया, चूंकि अडानी समूह ने सिंगापुर की अदालत में अर्जी दायर की है, इसलिए कागजात डीआरआई को नहीं दे सकते, क्योंकि ऐसा करना सिंगापुर के कानून के खिलाफ है। कांग्रेस ने सवाल पूछा कि जब कंपनी भारत की बैंक भारत सरकार का कोयला आयात और उसकी आपूर्ति भारत में हुई और जांच भी भारतीय एजेंसियां कर रही हैं, तो ऐसे में सिंगापुर कोर्ट के कानून की इतनी चिंता क्यों?
कांग्रेस ने यह भी सवाल उठाया कि बीते 4 साल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 3 बार सिंगापुर का दौरा कर चुके हैं और वहां के प्रधानमंत्री भारत आ चुके हैं, तो फिर इस मामले पर कोई प्रगति क्यों नहीं हो रही। कांग्रेस ने आरोप लगाया कि 4 साल में इस मामले की जांच आगे न बढ़ने से स्पष्ट है कि प्रधानमंत्री के पसंदीदा पूंजीपति को बचाने की कोशिश की जा रही है।
Mind the news room की report. Thank you for watching our video. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।